मैं कमरे में पिछले इकतीस दिनों से, मैं कमरे में पिछले इकतीस दिनों से फ़कत इस हकीकत का नुकसान गिनने की कोशिश में उलझा हुआ हूँ कि तू जा चुकी है। tujhe raigani का रत्ती बराबर अंदाज़ा नहीं है। तुझे याद है वो ज़माना जो कैंपस की पगडंडियों पे टहलते हुए कट गया था। तुझे याद है कि जब कदम चल रहे थे, कदम जो वो धरती पे आवाज़ देते कि जैसे हो रागा कोई मुतरिबों का, कदम जैसे सापा गमा पागा सारे वो तबले की तिरकट पे तकदिन धिनक दिन बहम चल रहे थे। कदम चल रहे थे, कदम जो मुसलसल अगर चल रहे थे तो कितने गवैयों के घर चल रहे थे। मगर जिस घड़ी तूने उस राह को मेरी तन्हा कदम के हवाले किया, उन सुरों की कहानी वहीं थम गई। कितनी फ़नकारियाँ, कितनी बारीकियाँ, कितनी कलियाँ बिलावल गवैयों के होठों पे आने से पहले फ़ना हो गए। कितने नुसरत फ़तेह, कितने मेहदी हसन मुंतज़िर रह गए कि हमारे कदम फिर से उठने लगे। तुझको मालूम है जिस घड़ी मेरी आवाज़ सुन के तू एक ज़ाविये पे पलट के मुड़ी थी, वहाँ से रिलेटिविटी का जनाजा उठा था कि उस ज़ाविये की कशिश में ही यूनान के फ़लसफ़े सब ज़मानों की तरतीब बर्बाद करके तुझे देखने आ गए थे कि तेरे झुकाव की तमसील में अपनी सीधी लकीरों को खम दे सके, अपनी अकड़ी हुई गर्दनों को लिए अपने वक्तों में पलटे जियोमेट्री को जन्म दे सके। तुझको मालूम है अब भी कुछ फ़लसफ़ी अपने फीके ज़मा आगे हुए, मेरे रस्तों पे आंखें बिछाए हुए अपनी दानिश में यूँ खड़े हैं कि जैसे वो दानिश का मुंबई यहीं पे कहीं है, मगर मुड़ के तकने को तू ही नहीं है। तो कैसे फ्लोरेंस की गलियों से कोई डिवेंची उठे, कैसे हस्पानिया में पिकासो बने, उनकी आंखों को तू जो मयस्सर नहीं है। ये सब तेरे मेरे इकट्ठा ना होने की कीमत अदा कर रहे हैं कि तेरे होने से हर एक इल्म फ़न में, हर एक ज़बां में, हर एक दास्तां में कोई एक चेहरा भी ताज़ा नहीं है। tujhe raigani का रत्ती बराबर अंदाज़ा नहीं है, tujhe raigani का रत्ती बराबर अंदाज़ा नहीं।